जो तिरंगाना फेडाए हो अपने दफ्तर पे और आज कहते हैं वो देश के सबसे बरे देश भक्त हैं हम ये पैगाम लेकर क्या हैं लालू जी का डॉक्टर के सला पे जादा भूम्रे से मनाग किया गया है लेकिन लालू जी अभी भी तैयार है मोदी जी का डवाई करने के लिए हम रहुआ लोग इनके भी कहतनी बच के रही आई भाजपा के लोग से इन लोग गोबर को भी हलुआ दे करके पडोज देता है इतना जूट बोलते हैं हम तो पहले भी कई बार के हैं मोदी जी प्रधानमत्री है ठीक है लेकिन साथ ही साथ वह जूट बोलने के फैक्ट्री भी है होल सेलर भी है और डिस्ट्रिब्यूटर भी है हम लोग सच्चे लोग हैं और सच्चे लोगों को कितना भी डराओगे डरते नहीं साच को आज क्या उसलिए हम लोग लड़ेंगे इनके घीदर भबकी से हम लोग डरने वाले हैं यह लोग केवल डीलिंग करते हैं इसलिए वह कोई भी लीडर नहीं सब डीलर बैठा हुआ है और आज का जो जन सहलाब दे करके फिर से मीडिया के लोग भाजपा के लोग एनर्जी ड्रिंक पीना पड़ेगा तो कम से कम विधायकों को लेगे हैं बिहार में तो हमारे चाचा को ही हाई जैकर लिया और जो डरे डरे लोग गें अच्छा हुआ चले गें उससे कोई फ़र्क पढ़ने वाला नहीं है हमको कितरा भी मिटाने का कोशिश करोगे फिर से हम कारवा बनाने का होसला रखते हैं आज मुद्दे की बात नहीं होती मोदी जी समुंदर के अंदर चले जाएंगे कार्पिट भिछा करके बैठ चाहेंगे उसकी चर्चा होती है लेकिन किसान भायों का हाई दुगुना का वादा किया था जब हम लोग सवाल पूछते हैं राहुल जी सवाल पूछते हैं क्या हुआ दो करोर रोजगार का क्या हुआ पंद्रा-पंद्रा लाग का तब ये गोधी मीडिया और भाजपा के कुछ लोग एनर्जी ड्रिंक पी करके हम लोगों को गाली देने का काम करते हैं देखिए आज मुंबई में अन्तिम दिन भारत जुरू यात्रा का रहा है और सबसे पहले हम राहुल गांदी जी को दिल से धन्यवाद देते हैं कि पूरे देश में नोंने यात्रा किया चाहे कश्मीर से कन्या कुमारी हो या पश्मी राज्यों से लेकर के हमारे नौर्थी स्टेट से लेकर के हर जगर राहुल जी ने यात्रा की है और एक पैगांब एक शंदेश देने का काम किया है जो की आज के दोर में बहुत ही जरूरी है प्रसांगिक है आज एक तरफ जहां नफरत फैलाया जा रहा है जहां टकरार की बात की जारी है जहां प्रॉपगेंडा किया जा रहा है जहां देश के सन्वधानिक संस्थानों को हाईजैक किया जा रहा है अस्थाई सरकारों को चुनुई वी गिराया जा रहा है जहां सच नहीं केवल जूट का प्रपगेंडा चलाया जा रहा है सन्विधान लोग तंत्र पे खत्रा है वहां आधर ने राहूल गांदी जी ने सबी लोगों को जोडने के लिए देश के लोग तंत्र को बचाने के लिए देश के सन्विधान को बचाने के लिए अमन चैन भाईचारा कायम करने के लिए नफरत को हराने के लिए इन्होंने जो भारत जोरोयात्रा किया है इसके लिए हम दिल से धन्यवाद इनको देना चाहते हैं कॉंग्रेस पार्टी को देना चाहते है और यहां बैठे हुए सभी महागड़ बंदन और इंडिया अलाइंस के जो भी हमारे नेता है उनको भी हम धन्यवाद देते हैं के इस दौर में जहां पूरी ताकते लगाई गई हो ड़ाया जा रहा हो लोगों को लालच दिया जा रहा हो लेकिन हम सब लोग मिल करके इस देश के सन्विधान और लोकतंत्र भाईचारा और जो इस देश की खूपसूरिटी डाइवर्चिटी है उसको बचाने के लिए एक जुठूए है कोई मोदी जी को हराने के लिए नहीं उस सोच को हराने के लिए जो देश को बाटना चाहती है उसके लिए हम लोग एक हुए हमारी लड़ाई वेक्तिगत मोदी जी से हमिच्छा जी से नहीं है हम लोग तो हमेशा से उन विचारधारा के लोगों से लड़ाई लड़ने का काम किये हैं जिनोंने हमेशा से जिनका अज़ादी में कोई योगदान न रहा हो जो तिरंगाना फेडाए हो अपने दफ्तर पे और आज कहते हैं वो देश के सबसे बरे देश भक्त हैं अरे मेरा मानना है कि देश में सबसे बड़ा अगर अपना दुश्मन है तो बेरोजगारी है बहंगाई है आज गरीबी है वो सबसे बड़ा दुश्मन है आज मुद्दे की बात नहीं होती मोदी जी समुंदर के अंदर चले जाएंगे कार्पिट विछा करके बैट जाएंगे उसकी चर्चा होती है लेकिन किसान भाईयों का आई दुगुना का वादा किया था जब हम लोग सवाल पूछते हैं राहुल जी सवाल पूछते हैं क्या हुआ दो करोर रोजगार का क्या हुआ पंदरा पंदरा लाग का तब ये गोदी मीडिया और भाजपा के कुछ लोग एनर्जी ड्रिंक पी करके हम लोगों को गाली देने का काम करते हैं और पट्टा की जो रैली हुई दस लाग से भी जादा लोग आए पट्टा में जन्द विश्वास रैली हम लोगों ने किया और आज का जो जन्द से लाब दे करके फिर से मीडिया के लोग और भाजपा के लोग एनर्जी ड्रिंक पीना पड़ेगा अरे डरने वाले लोग नहीं है यहां हम लोग लडने वाले हैं अपने लिए नहीं आपके लिए लडने आए हैं आपके लड़ाई लडनी है इसलिए हम यह पैगाम लेकर के आएं लालु जी का डॉक्टर के सलापे ज़्यादा घूमने से मना किया गया है लेकिन लालु जी अभी भी तैयार है मोदी जी का दवाई करने के लिए उनको कितना भी सताया जाए डराया जाए उनका बाल पग्या इन से लड़ते लड़ते लेकिन वो डरे नहीं जुके नहीं आज माराष्ट में खास और पे बंबई में राहुल जी ने निमंतरन दिया और हम लोग यहां आए हैं और यहां बिहार की लोग भी काफी बड़ी तादाद में बसते हैं हम रवा लोग इनके भी कहतनी बच के रही आई भाजपा के लोग से इन लोग गोबर को भी हलुआ दे करके पडोश देता हैं इतना जूट बोलते हैं हम तो पहले भी कई बार के हैं मोदी जी प्रधानमत्री है ठीक है लेकिन साथी साथ वो जूट बोलने के फैक्टरी भी है whole seller भी है और distributor भी है यह उनका काम है हम लोग सच्चे लोग है और सच्चे लोगों को कितना भी डराऊगे डरते नहीं साच को आज क्या उसलिए हम लोग लडेंगे इनके गीदर भबकी से हम लोग डड़ने वाले हैं आ बता हूं लोग डड़ोंगे लडाइं लड़ोंगे कि नहीं लड़ोंगे साथ दीजेगा ना सबका हम तो कहना चाहते राहुल गांदी जी जो यात्रा किये ये भो सकता है पहला चरण हो लेकिन यात्रा तो हमेशा हम लोगों को करना पड़ेगा चाहे सत्ता में आए या ना आए हमको जनता के बीच उनके सुक का दुखधर का बागिदार बढ़ना पड़ेगा हमेशा जनता के बीच रहना होगा क्योंकि इन लोगों ने इतना नफरत फैलाया है आप उसमे इतना भेद भाव करा दिया है कि आज सोचना पड़ेगा कि इस भेद भाव नफरत को मिटाने में कितने साल लगेंगे इसके लिए हमको हमेशा सब लोगों के बीच जनता के बीच रहना होगा और जो प्यार का और जो आप कहते हैं जो दुकान खोला है मोहबत की दुकान इसको बंद मत कीजेगा कभी हमेशा आगे जन्डा बुलंग करने का काम कीजेगा आज यहां शरत पवार जी भी है उद्दर जी भी है आपको पता है ओपरेशन लोटस हो रहा था यह विधायकों को खरीदा जा रहा था डराया जा रहा था यह एक बात बता देते हैं आज महराष्ट्र सरकार में जितने लोग बैठे हैं कोई लीडर नहीं है सब डीलर है शरत जी के नाम पे NCP के नाम पे वोट लेगे भाजपा से डीलिंग कर लेगे रावल गांधी जी के नाम पे वोट लेगे भाजपा से डीलिंग कर लेगे सिफ से ना उद्धाफ जी के नाम पर वोट लेंगे भाजपा से डीलिंग कर लेंगे ये लोग केवल डीलिंग करते हैं इसलिए वहाँ कोई भी लीडर नहीं सब डीलर बैठा हुआ है और जो डरे डरे लोग गये अच्छा हुआ चले गये उससे कोई फरक पढ़ने वाला नह है हमको कितरा भी मिटाने का कोशिश करोगे फिर से हम कारवा बनाने का हौसला रखते हैं उसलिए हम सब लोग यहीं आए क्योंकि जंता आप सब लोग हमारे मालिक हैं और आप लोगों का शिर्वाद मिलता रहना चाहिए अरे महराश्च्ट्रा में तो कम से कम विधायकों क कहते हैं कि मोदी जी की गारेंटी जो है सबसे मजबूत वाली गारेंटी है हम मोदी जी को चैलेंज करते रहें मोदी जी सबसे पहले बाद में जो गारेंटी देना देना लेकिन अगर मेरा चाचा का गारेंटी देकर दिखा दो पहले कि वो फिर से पढ़ते हैं कि नहीं प प्रस्रेश्द कामना है बढ़े है अभी वावक है लेकिन अहां वहां जो आवाम का टाकत मिल रहा है रावल जी आये थे सब लोग आये थे जो प्यार मिल रहा वो हम इतना आप लोगों को कह सकते हैं कि बिहार में भाजपा जो भी सोस्ती हो सर्वे वाले कुछ भी दिखाते हों गोदी मीडिया के लोग लेकिन बिहार में इस बाद शौकाने वाला रिज़र्ट हम ला करके देने का काम करेंगे और आप लोगों को भी कहेंगे कि एक जुठो जाइए एक जुठों करके लडाई यह मोदी जी क्या बोलते हैं दो करोर हम मोदी जी को चालेंज करके बोलते हैं सत्रह महीने के मऄ ल डिप टीशीं मूम बिहार के रहें पाँच लाग लोगों को सर्कारी नोकरी दिया मोधी जी अपने दस साल में भी 5 설प्स लाग किसेलिए नोकरी दे बता नहीं सकते करेंजे देते किद्रा सरकारी नोकरी दिया सबसे जादा बाली रेलवेश कहता था सब चीज प्राइविटाइज कर दिया गया, खतम कर दिया गया आड़ी में आपता था उसको जो है क्या किया आप सब लोग जानते हैं कॉंट्राक्ट पे सारा चीज कर दिया गया तो इसलिए आप सब लोगों का प्यार मिलता रहे जादा सबे हम नहीं लेंगे सबी गन्मान देक्टियों को हमारे अभिवाबक नेताओं को आप लोगों को संदेश देना है वो अपनी बात को आप लोगों के समख्ष रखेंगे लेकिन आप सब लोग एक डाना लगाईएगा हम बोलेंगे भाट पा भगाओ आप सब बोलना देश पचाओ भाट पा भगाओ भाट पा भगाओ बहुत बहुत धन्यवाद